नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में जिसका नाम है सियासी ड्रामा और मैं हूं आपके साथ ज्योति सैनी। राज्यों में भाजपा की हार को 2019 में मोदी के लिए खतरे की घंटी समझना गलत होगा। विधानसभा चुनावों में भाजपा का जो हर्ष है उसे देखकर congress भले ही खुश हो, पर राजनीतिक जानकारों का मानना है कि इन चुनावों का 2019 लोकसभा चुनावों में ज्यादा असर देखने को नहीं मिलेगा। देखा जाए तो एमपी और राजस्थान में bjp उस तरह से नहीं हारी जैसा एग्जिट पोल बता रहे थे। राजस्थान में तो लगभग एक बार सत्ता परिवर्तन देखने को मिल रहा था। भाजपा यहां हारी लेकिन congress मुश्किल से बहुमत के पास पहुंची। मतलब साफ है, congress के पक्ष में वैसी हवा नहीं है जैसा लोग मानकर चल रहे हैं। congress की जीत बस सत्ता विरोधी लहर का ही परिणाम है। वैसे ही नतीजे एमपी में भी हैं और यहां पर 15 सालों में सत्ता में होने के बाद भी bjp congress से मात्र 5 सीटें ही पीछे रही। दरअसल राज्यों में हार भाजपा के मिशन 2019 की दृष्टि से संभलने के मौके के समान है। हार के बाद भाजपा को अपनी कमजोर कड़ियों का एहसास हो गया है। इन 4 महीनों में bjp को अपनी रणनीति में बदलाव करना चाहिए और गांव में bjp के प्रदर्शन का ग्राफ गिर गया है। किसानों सरकार की नीतियों से परेशान हो गई है। वहीं आरएसएस का भी कहना है कि एससी एसटी एक्ट में संशोधन से उच्च जातियों की नाराजगी भी bjp को भारी पड़ी है। वहीं bjp नेताओं की कार्यकर्ताओं से जो दूरी भी पार्टी को भारी पड़ रही है। इन बातों की जानकारी pm modi और अध्यक्ष अमित शाह को पता चल चुका है, इसलिए भाजपा अपने कार्यकर्ताओं को सम्मान देने की योजना बना रही है। इसके साथ ही अब देखने वाली बात यह होगी, क्या बजट सत्र में आ, मोदी सरकार किसानों को बड़ी राहत का ऐलान करती है या फिर नहीं। 2019 में जिस समय लोकसभा चुनाव हो रहे होंगे तब तक इन तीनों राज्यों में नई सरकारों के आए 4 महीने बीत चुके होंगे। राजनीति में हवा बदलते देर नहीं लगती है। जब pm modi इन राज्यों में प्रचार करने जाएंगे तो वहां पर राज्य सरकारों की नीतियों को अपने पाले में करने की कोशिश करेंगे। ये सभी को पता है कि मोदी के चुनावी मैदान में उतरने से चुनावी हवा का रुख बदल जाता है। अब राजस्थान को ही ले लें, यहाँ शुरू में bjp बड़ी हार की ओर से बढ़ रही थी। वहीं pm modi की सभाओं के बाद हवा का रुख भाजपा की ओर मुड़ गया था। वैसे इतिहास गवाह है कि इन राज्यों में जीत लोकसभा में जीत की गारंटी नहीं है। साल 1998 में congress ने राजस्थान और मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव जीता था, लेकिन 1999 में हुए लोकसभा चुनाव में वाजपेयी जी ने केंद्र में सरकार बनाई। वहीं साल 2004 में राजस्थान, एमपी और छत्तीसगढ़ में विधानसभा में bjp जीती, पर लोकसभा चुनावों में वाजपेयी जी की करारी हार हुई।
इसलिए इन राज्यों में भाजपा की हार को 2019 में मोदी सरकार के लिए खतरे की घंटी समझना बहुत ही ज्यादा गलत होगा। लेकिन देखने वाली बात यह है कि 2019 में मोदी साहब क्या रणनीति बनाएंगे कि विपक्ष को फेल करेंगे और महागठबंधन की जो एकजुटता है उसमें फूट डालेंगे। तो देखा जाएगा कि ये सारी रणनीतियां किस तरीके से जनता के सामने आती है और जनता किसका पक्ष लेती है आखिर में, महागठबंधन का, congress का या फिर bjp का। तो हम जल्दी लौटेंगे इलेक्शन से जुड़ी Latest News के साथ। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसके साथ साथ Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें और आप हमारे सारे शोज और प्रोग्राम्स यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं।